नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए झारखंड के दिन भर की खबर जानते हैं।
झारखंड के बेरोजगार युवाओं को प्रति माह 1800 रुपया देगी सरकार। झारखंड सरकार बेरोजगारी भत्ता को नया रूप देने जा रही है और इससे संबंधित प्रस्ताव तैयार हो गया है। जो युवा कौशल प्रशिक्षण पाना चाहते हैं, उन्हें सरकार रोजगार प्रोत्साहन के तहत एक वर्ष के लिए प्रति माह एक हज़ार से लेकर अठारह सौ रुपये तक देगी। बता दें, पंद्रह नवंबर से यह योजना लागू की जा सकती है। श्रम विभाग ने सीएम सारथी योजना का प्रस्ताव कैबिनेट के लिए भेज दिया है। प्रस्ताव के अनुसार यूपीएससी, जेपीएससी, पीटी पास करने वाले अभ्यर्थियों को फाइनल की तैयारी के लिए राज्य सरकार डीबीटी के माध्यम से पचास हज़ार रुपये देगी। वहीं केंद्रीय व राज्य की अन्य प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी के लिए विद्यार्थियों को पच्चीस सौ रुपये प्रति माह दिए जाएंगे। लेकिन इसके लिए शर्त है कि उन्हीं युवाओं को योजना का लाभ मिलेगा जो झारखंड के नियोजनालय में निबंधित हैं। यह लाभ एसटी, एससी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस व दिव्यांग छात्रों को दिया जाएगा। झारखंड में 12 अक्टूबर तक बारिश के आसार। झारखंड के मौसम में फिर बदलाव के आसार हैं। 10 अक्टूबर से झारखंड में पश्चिमी विक्षोभ दस्तक देगा। इसके प्रभाव से राज्य में 12 अक्टूबर तक बादल छाए रहेंगे। वहीं कई जगहों पर धीमी व हल्की बारिश भी हो सकती है। मौसम केंद्र के पूर्वानुमान के अनुसार राज्य में 9 अक्टूबर को दिन के दौरान अधिकांश जगहों पर मौसम साफ रह सकता है, लेकिन वातावरण में नमी के कारण दोपहर बाद रांची समेत राज्य में कहीं-कहीं बारिश होने का पूर्वानुमान है। बता दें, राजधानी रांची के कई हिस्सों में शनिवार की शाम भी करीब 6 मिलीमीटर बारिश हुई है। 10 अक्टूबर से पश्चिमी विक्षोभ का सबसे ज़्यादा असर पलामू प्रमंडल के जिलों में पड़ेगा। रांची के जेएससीए स्टेडियम में मैच शुरू। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच होने वाली श्रृंखला का दूसरा मैच डेढ़ बजे से शुरू हो गया है। इसके लिए ग्यारह बजकर तीस मिनट से ही दर्शकों की एंट्री शुरू हो गई है। सभी क्रिकेट प्रेमी भारतीय जर्सी में मैच देखने आए हैं। दक्षिण अफ्रीका की बल्लेबाजी शुरू हो गई। क्विंटन डिस्कॉक और डेविड मलान सलामी बल्लेबाज के तौर पर क्रीज पर आए हैं। भारत की ओर से गेंदबाजी की शुरुआत मोहम्मद सिराज कर रहे हैं। सचिन तेंदुलकर के फैन को रांची में खल रही कमी। रांची के जेएससीए इंटरनेशनल स्टेडियम में रविवार को भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच दूसरा वनडे मुकाबला खेला जा रहा है। दूर दूर से क्रिकेट प्रेमी यह मैच देखने रांची आए हैं। बता दें, सचिन तेंदुलकर के सबसे बड़े फैन बिहार के सुधीर कुमार चौधरी भी मैच देखने रांची पहुंचे। उन्होंने बताया कि अब मैच में उन्हें सचिन तेंदुलकर की कमी खलती है। भारत को सीरीज बचाने के लिए आज का मुकाबला किसी भी हाल में जीतना होगा, क्योंकि पहला वनडे भारत पहले ही हार चुका है। झारखंड के खिलाड़ी ईशान किशन को पहली बार रांची में इंटरनेशनल मुकाबला खेलने का मौका मिला है। अब यह देखना दिलचस्प होगा कि वे बल्लेबाजी में क्या कमाल दिखा पाते हैं।
झारखंड में कोरोना के 11 नए केस। झारखंड में कोरोना संक्रमण की रफ्तार धीमी है, लेकिन पिछले 24 घंटे में राज्य में 11 नए कोरोना संक्रमित मरीज मिलने के बाद संक्रमितों की संख्या में थोड़ी बढ़ोतरी हुई है। अब राज्य में कोरोना संक्रमित एक्टिव केसों की संख्या चौंसठ हो गई है। वहीं बताया जा रहा है कि राज्य में वैक्सीनेशन की रफ्तार भी धीमी है। राज्य में पिछले 24 घंटे में अड़तालीस सैंतीस सैंपल की जांच में अड़तालीस सौ छब्बीस सैंपल में कोरोना का संक्रमण नहीं पाया गया, जबकि 11 सैंपल कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। धनबाद में बंदर की हत्या मामले में नहीं बख्शे जाएंगे दोषी। धनबाद में वन विभाग की देखरेख में रखे गए एक बेजुबान जानवर की निर्मम हत्या का मामला सामने आया है। इतना ही नहीं, वन्य जीव की मौत के बाद शव का पोस्टमार्टम तक कराने की जहमत विभाग ने नहीं उठाई। मामले के तूल पकड़ने के बाद अब डीएफओ ने कहा है कि जांच कर दोषियों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। मामले में जो भी संलिप्त होंगे उन्हें बख्शा नहीं जाएगा। जानकारी के अनुसार धनबाद वन विभाग की फॉरेस्ट कॉलोनी में एक बंदर की निर्मम तरीके से हत्या कर दी गई। उसे मारने से पहले उसके दोनों हाथ तोड़ दिए गए। संजय नदी में बह गए हॉर्टिकल्चर के दो छात्र। झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम जिले के खुटपानी प्रखंड अंतर्गत पड़ने वाले हॉर्टिकल्चर कॉलेज के दो छात्र रविवार की सुबह संजय नदी में बह गए। दोनों छात्रों की खोज की जा रही है, मगर अभी तक दोनों का कुछ पता नहीं चल पाया। बता दें, नदी के तेज धार में बहे छात्रों का नाम रायन कुमार सिंह और सचिन कुमार किस्कू है। दोनों छात्र झारखंड के ही रहने वाले हैं, जो यहाँ पढ़ाई कर रहे थे। इनमें राजन कुमार सिंह चतरा और सचिन कुमार किस्कू dumka का रहने वाला है। बताया जा रहा है कि रविवार की सुबह हॉर्टिकल्चर कॉलेज के 10 छात्र घूमने के लिए पुआल बासा गांव होते हुए संजय नदी की ओर चल गए थे। यहां पहाड़ी नदी की कलकल बहती धारा में मस्ती करने के दौरान छात्र सेल्फी लेने के क्रम में संजय नदी में उतर गए। झारखंड की मिट्टी के लिए कर्ण वंदना किस्म का गेहूं उन्नत। गेहूं की सबसे उन्नत किस्म कर्ण वंदना डी बी डब्ल्यू एक सौ सतासी झारखंड की मिट्टी, वायु और पानी में भी कम समय में ज़्यादा पैदावार देगी। इस बीज से क्षेत्रीय अनुसंधान केंद्र चियांकी में गेहूं की प्रायोगिक फसल काफ़ी उत्साहवर्धक रही है। इसका उत्पादन करीब पचहत्तर क्विंटल प्रति हेक्टेयर है, जबकि गेहूं का औसत उत्पादन तिरसठ क्विंटल के आसपास है। झारखंड के किसानों को रबी सीजन में कर्ण वंदना बीज से गेहूं की फसल लगाने की सलाह दी जा रही है। केंद्र ने एमडीएम के कुकिंग कास्ट की राशि बढ़ाई। केंद्र सरकार द्वारा मध्याह्न भोजन योजना के तहत दी जाने वाली राशि में बढ़ोतरी कर दी गई है। इस संबंध में केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा सभी राज्यों को पत्र भेजा गया है। पत्र के अनुसार अब कक्षा एक से पाँच के लिए प्रति बच्चा कुकिंग कास्ट की मद में पाँच रुपये पैंतालीस पैसा, वहीं कक्षा छः से आठ के लिए आठ रुपये सत्रह पैसा मिलेंगे। अब तक कक्षा एक से पाँच के बच्चों के लिए चार रुपया संतानवे पैसा व कक्षा छः से आठ के बच्चों को सात रुपये पैंतालीस पैसा दिए जाते थे। यह राशि एक अक्टूबर की तिथि से बढ़ाई गई है।
हजारीबाग में ईद मिलादुन्नबी जुलूस के दौरान करंट से एक की मौत, पांच गंभीर। Jharkhand में ईद मिलादुन्नबी के मौके पर जुलूस ए मोहम्मदी निकालने के दौरान बड़ा हादसा हुआ है। डीजे साउंड लगी गाड़ी पर सवार लोग ग्यारह हजार वोल्ट के बिजली के तार के संपर्क में आ गए। इस हादसे में आठ लोग घायल हो गए, जिसमें पांच गंभीर हैं। घायलों को हजारीबाग रेफर कर दिया गया है। वहां से बेहतर इलाज के लिए सभी को रिम्स Ranchi भेजा गया। बता दें, इस हादसे में एक शख्स के मरने की भी पुष्टि थाना प्रभारी ने की है। घटना हजारीबाग जिला की है। जिले के बड़का गांव थाना क्षेत्र के सिरमा छावनिया गांव में रविवार को ईद मिलादुन्नबी के मौके पर जुलूस ए मोहम्मदी निकाला गया था। इसी दौरान एक घटना हुई है। Jharkhand में 11 अक्टूबर तक नहीं बनी 60 सड़कें और 25 पुल तो पैसा नहीं देगी केंद्र सरकार। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत Jharkhand को 60 सड़कें और 25 पुल का निर्माण किया जाना है। वर्ष 2021 में योजना को मंजूरी मिली थी, लेकिन 8 अक्टूबर 2022 तक भी योजनाएं पूर्ण नहीं हो सकी। अब तीन दिनों का ही शेष समय बचा है। 11 अक्टूबर तक अगर सड़कें और पुल नहीं बने तो केंद्र सरकार योजना के लिए एक भी पैसा नहीं देगी। इसे लेकर पहले ही केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के सचिव एन एन सिन्हा ने Jharkhand को स्पष्ट कर दिया था। सचिन ने साफ कहा था कि योजनाओं को पूरा करने के लिए अगर समय सीमा पार कर जाती है तो केंद्र सरकार पैसा नहीं देगी। Ranchi में हाथियों के आतंक से ग्रामीण परेशान होकर सड़क किया जाम। हाथियों के आतंक से परेशान सिली के ग्रामीणों ने Ranchi सिली मार्ग को जाम कर दिया है। ग्रामीणों के द्वारा सड़क जाम किए जाने की वजह से कई किलोमीटर दूर तक वाहनों का जमावड़ा हो गया। जाम में सैकड़ों वाहन फंस गए हैं। बाद में अधिकारियों के समझाने पर ग्रामीणों ने जाम हटाया। बता दें, Ranchi सिली मार्ग को ग्रामीणों ने काफ़ी देर तक जाम रखा। बाद में सिली डीएसपी रेंजर के आश्वासन के पर लोगों ने जाम हटाया। अधिकारियों ने कहा है कि हाथियों के द्वारा मारे गए ग्रामीण को कैंप लगाकर मुआवजा दिया जाएगा। साथ ही शाम तक पेट्रोल और पटाखे उपलब्ध करवाने का भी आदेश दिया गया। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.